Learn four new habits in a year. अगर हर साल चार नई आदतें सीखी जाएं तो पाँच साल में लगभग बीस नई हैबिट्स डेवलप हो सकती हैं। और आदतें नई डेवलप करने से पहले पुरानी बुरी आदतों को छोड़ना भी ज़रूरी है और छोड़ने से पहले पहचानना ज़रूरी है। आदतें हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि ऑटोमेटिक मोड पर जब हम काम कर रहे होते हैं तो हम दूसरा काम भी या साथ साथ माइंड जो है दूसरी चीज़ के बारे में सोच सकता है। इसीलिए जब हम बहुत बार एक चीज़ को रिपीट करते हैं तो आफ्टर रिपीटेशन वो वो चीज़ जो है, वो काम जो है हमारी हैबिट में कन्वर्ट हो जाता है, जिससे माइंड जो है उस काम से फ्री हो जाता है और उसको ऑटो मोड पे कर सकता है। उसके साथ साथ हम दूसरा काम भी अब कर सकते हैं या किसी और चीज़ की या किसी और हैबिट की तैयारी कर सकते हैं। जैसे अगर बात करें, अगर हम ड्राइविंग कर रहे हैं तो जब आप नए नए ड्राइवर होते हैं, न्यू न्यू स्किल आप डेवलप कर रहे होते हैं तो कितना कॉन्शियस होते हैं, ब्रेक्स, क्लचेस और इन सब का कोऑर्डिनेशन इतना ज़रूरी होता है। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे प्रैक्टिस आपको होती जाती है तो ये हैबिट परमानेंट हो जाती है। उसके बाद जब आप ड्राइव करते हैं आपको बॉदर नहीं करना पड़ता कि आपका हाथ चल रहा है, पैर चल रहे हैं, नहीं, बहुत अच्छा कोऑर्डिनेशन सेट हो चुका होता है। वो सारी चीज़, वो सारा पैटर्न आपके सबकॉन्शियस में चला जाता है और एक हैबिट की फॉर्म ले लेता है। अब आपका माइंड फ्री होता है, आप गाड़ी चलाते वक्त बात कर सकते हैं, कोई मीटिंग प्लान कर सकते हैं, सोच सकते हैं, खा सकते हैं, पानी पी सकते हैं, ऑडियो सुन सकते हैं, कुछ भी सुन सकते हैं। तो हैबिट्स क्या है, बहुत काम की चीज़ है। लेकिन जहां अच्छी आदत आपकी बहुत मदद करती है और आपको प्रोडक्टिव बनाती है, वहीं अगर आप में कोई बुरी आदत है तो वो आपका नुकसान भी कर रही है। तो ऐसी बुरी आदतों को आइडेंटिफाई करना है और अपने से दूर करना है। उसकी जगह पे हमें न्यू हैबिट्स को डेवलप करना है। होता क्या है, एक पर्टिकुलर एज तक हम हैबिट्स डेवलप करते हैं, उसके बाद हम उन्हीं हैबिट्स पे चलते जाते हैं। जब हमारी जॉब वगैरह लग जाती है तो क्या रूटीन होता है, वही उठे, फ्रेश हुए, खाया पिया, निकले ऑफिस से घर लौटे, वही खाया पिया, रेस्ट किया, दैट्स ऑल. ये लाइफ का एक पैटर्न हो जाता है। शुरू के 25-30 सालों तक हर दिन कुछ ना कुछ चेंज हो रहा होता है, लेकिन बाद के 30 साल तक मीन्स रिटायरमेंट तक सेम पैटर्न हम फॉलो करते हैं। बहुत मोनोटनस हो जाती है लाइफ, बहुत बोरिंग हो जाती है और हम खुद से सेटिस्फाई कभी होते भी नहीं हैं, कंटेंटेड फील नहीं करते कभी भी। सेटिस्फैक्शन तो कहते हैं बुरी चीज़ है, लेकिन कंटेंटमेंट बहुत अच्छी चीज़ है। तो हमें अपनी लाइफ को गौर से देखना है कि कहीं हम ऐसी हैबिट्स तो नहीं बना बैठे अब जो प्रोडक्टिव ही नहीं है। जैसे Procrasttination, चीज़ों को टालने की आदत बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। बिल्स अगर आप पे करते हैं लास्ट मोमेंट पे पे करते हैं, कोई फॉर्म्स आप फिल करते हैं लास्ट डे पे फिल करते हैं, ये हैबिट्स अच्छी नहीं है। आप किसी का नाम पूछते हैं और विद इन सेकेंड्स आप नाम भूल जाते हैं, ये अच्छी आदत नहीं है। अगर आप अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं और तब भी आपका ध्यान काम में है, ये आदत बुरी है। आपको रिलेशनशिप में या परिवार में बैठकर मोबाइल चलाने की आदत है, आपका ध्यान ही नहीं है पेरेंट्स के साथ बात करने में, ये आदत बहुत बुरी है, अनप्रोडक्टिव है।
कहीं से कोई भी रिजल्ट नहीं आता, ना ही आपके आसपास के लोग आपसे खुश होते हैं। तो ऐसी आदतों को पहचानना और छोड़ना। प्लस अब हमें क्योंकि Growth भी करनी है, जो चीज़ें हम सीख चुके बहुत अच्छी बात है, अब नई चीज़ें भी सीखनी है ताकि लाइफ बोरिंग ना हो। तो न्यू हैबिट्स को सीखना, मान लीजिए किसी को इंस्ट्रूमेंट प्ले करना सीखना है, किसी को कोई स्किल परफॉर्मिंग आर्ट्स में सीखनी है, किसी को कुछ और सीखना है, तो ये सब चीज़ें हमारी लाइफ में अगर कंटिन्यू रहेंगी तो लाइफ कभी भी बोरिंग नहीं होगी और हमेशा इनकम के सोर्सेज भी आपके बढ़ते रहेंगे। क्योंकि जब भी कोई स्किल बहुत अच्छे से डेवलप हो जाती है तो वो आपको पे करने लगती है एक टाइम पे। तो अगर आप अपने इनकम के सोर्सेज को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको अपनी हैबिट्स को भी बदलना होगा। फोर हैबिट्स अगर आप ईयर में डेवलप कर लें तो पाँच साल में बीस न्यू हैबिट्स डेवलप कर लेंगे। अब कंपैरिजन कीजिए, जो इंसान बिल्कुल नहीं डेवलप कर रहा है आप उससे हर पाँच साल बाद बीस गुना Growth कर लेते हैं, तो सोचिए आपका लेवल कितना होगा। और एक हैबिट को अगर तेरह हफ्ते कॉन्टिन्यूसली प्रैक्टिस किया जाए तो वो हैबिट परमानेंट हो जाती है। फिर आपको परवाह करने की ज़रूरत नहीं है, याद रखने की भी ज़रूरत नहीं है। बात करते हैं एक बहुत अच्छी हैबिट की, पानी पीने की, जो एक्चुअली याद ही नहीं रहती। आदत तो बहुत अच्छी है समय समय पर पानी पीना और at least eight to ten glasses of water daily consume करना, और ये बॉडी की नीड है। अगर बॉडी डिहाइड्रेट होती है या थोड़े थर्टी परसेंट भी पानी की अगर बॉडी में कमी होती है, डिहाइड्रेशन होता है, तो माइंड जो है वो काम करना बंद कर देता है ऑलमोस्ट, मतलब वो उतना एक्टिव नहीं रह जाता है, फ्रेश फीलिंग नहीं रहती है। तो आपको पानी की मात्रा बहुत अच्छे से अपनी बॉडी में लेवल करके रखना होता है उसको। अब आपको क्या करना है, इस हैबिट को अच्छे से काम करने के लिए तेरह हफ्ते तक आप रिमाइंडर्स का यूज़ कर सकते हैं। वॉल्स पे लिख के लगा सकते हैं ड्रिंक वाटर, फ़ोन पे लगा सकते हैं ड्रिंक वाटर, लैपटॉप पे लगा सकते हैं ड्रिंक वाटर, डोर्स पे लगा सकते हैं। तेरह हफ्ते बस आपको रिमाइंड रखने की ज़रूरत है, रिमाइंड करने की ज़रूरत है। उसके बाद आप देखेंगे कि आपकी वो हैबिट परमानेंट है, अब आप भूलते ही नहीं है कभी पानी पीना। तो कोई भी आदत तेरह हफ्ते तक अगर रिपीट की जाए तो वो परमानेंट हो जाती है। और ऐसे ही साल में तेरह तेरह हफ्ते अगर आप चार आदतें विकसित कर लें तो आप बहुत तरक्की करेंगे। Thank you so much.